और एक बड़ी और एक्सक्लूसिव खबर की तरफ करते हैं फोकस। हमारी एग्जीक्यूटिव एडिटर स्वाति खंडेलवाल हमारे साथ हैं इस वक्त स्टूडियो में। स्वाति, बताइए डाइवेस्टमेंट को लेकर क्या खबर है आपके पास?
बिल्कुल, डाइवेस्टमेंट को लेकर सरकार जिस तरह से अभी उनके हाथ में जितने प्रोजेक्ट्स हैं जो चल रहे हैं उनमें अब फोकस ज़्यादा आईडीबीआई बैंक पर है। इनफैक्ट सूत्र हमें बता रहे हैं कि जो इन, इसका प्राइवेटाइजेशन है वो डेफिनेटली ये साल होगा, ये सरकार का मानना है। उन्होंने बाकी प्रोजेक्ट्स अभी दूसरे बैंक्स की तरफ फोकस नहीं करके केवल आईडीबीआई पर ही यहाँ पर ध्यान दे रहे हैं। और अब जो नेक्स्ट स्टेप्स है मैं वो बताना चाहूँगी, क्योंकि मुझे सूत्र अब बता रहे हैं कि इस महीने के अंत तक, आपने देखा जब ईओआई ओपन हुई थी तो बहुत बढ़िया उनको प्रिलिमिनरी रिस्पांस मिले, कई बिडर्स यहाँ पर रुचि दिखाने के लिए उन्होंने डाला। और दूसरा डेटा रूम अभी आईडीबीआई बैंक खुलेगा और वो शॉर्टलिस्ट, वो भी जो बिडर्स शॉर्टलिस्ट हुए हैं उनके लिए जल्द ही खुलेगा by the end of next month. तो स्टेप टू कह सकते हैं हम इस प्राइवेटाइजेशन के प्रोसेस में आईडीबीआई बैंक जाते हुए। दूसरी इंपॉर्टेंट टाइमलाइन हम यहाँ ध्यान रखेंगे, फाइनेंशियल बिड्स सितंबर तक यहाँ आने की बात हो रही है, यानी कि आपको दो तीन महीने का समय ज़रूर यहाँ दिया जाएगा, क्योंकि डेटा रूम के बाद प्रोसेस क्या होता है, जब उनकी डिटेल्स जो फाइनेंशियल्स हैं वो उनको मिलते हैं, फिर बिडर्स उस पर सवाल पूछते हैं, फिर उनके रिस्पांस मिलते हैं। तो ये अनुमान लगाया जा रहा है कि बाय सितंबर ये सारा प्रोसेस कंप्लीट होकर फाइनेंशियल बिड्स तब मंगा ली जाएंगी। तो ये, ये टाइमलाइन हमें ध्यान रखने की बात है। और आपको पता है जैसे फेयरफैक्स, कोटक महिंद्रा बैंक, ये कुछ बैंक्स, ये कुछ कंपनीज हैं जो इंटरेस्ट दिखा रही हैं और वाकई इस पर बिड करने की you know प्रक्रिया में है। काफ़ी सीरियस बिडर्स हैं। आरबीआई के साथ भी इनकी चर्चा इस वक्त चल रही है जो हमें बताया गया है। और आप अगर आईडीबीआई का ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देखेंगे एफ वाई ट्वेंटी थ्री में बहुत अच्छा प्रदर्शन दिखाया है और क्यू फोर के रिजल्ट्स पर अगर फोकस खास करें तो साठ परसेंट से ज़्यादा नेट प्रॉफिट बढ़ा है। तो क्लीन बुक्स हैं और एक बहुत बढ़िया large and quality deposit franchise इनके लिए एक, साबित हो सकता है पोटेंशियल बायर के लिए। इनफैक्ट गवर्नमेंट बहुत बुलिश है, जो मुझे सूत्र बता रहे हैं, उनको लगता है कि करंट वैल्यू ये अट्रैक्टिव है, इस पे अच्छा प्रीमियम इनको यहाँ से मिल सकता है, ये सरकार का मानना है।
ओके, तो सर बाकी बैंक्स का तो पता नहीं, लेकिन आईडीबीआई बैंक की जो हिस्सेदारी बेचने की सरकार की योजना है वो ऑन ट्रैक है। फेयरफैक्स, कोटक जैसे नाम शामिल हो रहे हैं। और हाँ, ये ज़रूर है कि जो खरीदारों से बोलियां मंगवाई जाएगी उसमें अभी थोड़ा समय है, सितंबर के आसपास आप करेंगे, सितंबर तक ऐसा होता हुआ दिखेगा।
जी।
ओके, तो सितंबर तक आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, लेकिन आईडीबीआई बैंक के लिए दावेदार भी सामने आ रहे हैं और बोलियां भी सितंबर तक मंगवाई जाएगी। ये है आपके लिए एक बड़ी खबर विनिवेश को लेकर आती हुई ऑन ट्रैक विनिवेश प्रोग्राम आईडीबीआई बैंक।